आप छह महीने हो गए तैयारी करते हुए, साल भर हो गया, दो साल भर हो गया और आप सिलेक्शन के नजदीक नहीं जा रहे हैं, तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि आपका सिलेक्शन इस बार होगा। इस बार आपका सिलेक्शन होगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। बस आपको ये काम रोज करना। हर एक बच्चे की ये समस्या है कि सर क्लास में जो पढ़ाया जाता है सब समझ आता है जब आप पढ़ाते हैं, लेकिन जब पेपर देने बैठते हैं तो सब निकल जाता है। वहां पे अपने आप में एक प्रेशर तैयार हो जाता है सर एग्जाम का। तो उस सारी समस्याओं से निजात दिलाने के लिए बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर जब बुक से प्रैक्टिस करते हैं तो दिक्कत अलग होती है, उस समय हम ये समझ ही नहीं पाते कि किस क्वेश्चन में हमें क्या कॉन्सेप्ट लगाना है और किस तरह से उस सवाल को सोल्व करना है। मेरे प्यारे बच्चों, आपने अक्सर ये देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ाई में इतने अच्छे नहीं हैं, लेकिन उनके जो कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के रिजल्ट हैं वो बहुत ही उम्दा है, उनका सिलेक्शन रेशियो बहुत बड़ा है, बजाय उन बच्चों के जो पढ़ाई में बहुत अच्छे हैं लेकिन उनकी क्वेश्चन पे अप्रोच करने की जो ताकत है या जो तरीका है वो शायद उतना सटीक नहीं है, जिस वजह से कम मेहनत वाले बच्चे भी आगे निकल जा रहे हैं। मेरे प्यारे बच्चों, ये कॉम्पिटेटिव एग्जाम एक ऐसी दौड़ है जहां मेहनती भी जीतेगा, परंतु मेहनती और स्मार्ट अप्रोच वाला लड़का या लड़की सबसे आगे निकल जाएंगे। मेरे प्यारे बच्चों, मेहनत तो करनी है लेकिन स्मार्ट तरीके से मेहनत करनी है, चतुराई से मेहनत करनी है, तो ही हमारा सिलेक्शन होगा। तो हम Careerwill App पर 11 मार्च से एक ऑनलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं मेरे प्यारे बच्चों। जो ये ऑनलाइन टेस्ट होगी, टेस्ट सीरीज होगी, ये एसएससी के जितने भी एग्जाम होते हैं, चाहे वो सीजीएल हो, सीपीओ हो, सीएचएसएल हो या एमटीएस हो, इन सब की इंडिविजुअल टेस्ट सीरीज आपको 9 से 10 मिला करेगी। टाइमिंग होगा रात 9 बजे से 10 बजे तक, क्योंकि मुझे लगता है इस समय पे कोई भी बच्चा ऐसा नहीं होगा जो ये बहाना लगा दे कि मेरी क्लास है या मुझे सोना है या कुछ करना है। ये जो समय है मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको अपने इतने सालों के अनुभव से दावा करके कह सकता हूं कि अगर आपने मात्र एक महीना भी इस दावे को फॉलो कर लिया, जो मैं ये काम बता रहा हूं आपको, एक महीना भी मात्र आपने इसको एग्जीक्यूट कर दिया, तो आप देखेंगे कि आपकी स्पीड में कम से कम 50% का इजाफा होगा, आपके सवाल करने की गति में कम से कम 50% का इजाफा होगा। रोज रात 9 से 10, मेरे प्यारे बच्चों, रोज रात 9 से 10, एक घंटे ये मॉक टेस्ट होगा, सभी बच्चों के लिए फ्री होगा। ये मेरे प्यारे बच्चों फ्री होगा। कहां पे अवेलेबल होगा ये? Careerwill App पर, Careerwill App पर। चाहे आप किसी भी जगह पढ़ते हो, हमसे पढ़ते हो, किसी और जगह से पढ़ते हो, ऑनलाइन पढ़ते हो, ऑफलाइन पढ़ते हो, पढ़ते हो या नहीं पढ़ते हो, तैयारी करने की अगर इच्छा है, अगर इंस्पेक्टर बनने की इच्छा है, अगर सब इंस्पेक्टर बनने की इच्छा है, सीएचएसएल में सिलेक्शन की इच्छा है, या किसी भी पोस्ट पे एसएससी के द्वारा जो एग्जाम होते हैं उसमें सिलेक्शन की इच्छा है, तो आप ये निर्णय कर लीजिए मेरे बच्चे कि इस समय अंतराल को कभी भी मिस नहीं करना। मुझे 9 से 10 में टेस्ट सीरीज देनी ही देनी है। ये केवल एक सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज नहीं होगी मेरे बच्चे, यहां मैं मैथ का भी क्वेश्चन लूंगा, मैथ भी शामिल होगा, रीजनिंग भी शामिल होगा, जीएस भी शामिल होगा और इंग्लिश भी शामिल होगा। और as per latest, latest टीसीएस पैटर्न पे होगा। जिस पैटर्न पे एसएससी एग्जाम कंडक्ट करा रहा है टीसीएस से, उसी पैटर्न पे मेरे प्यारे बच्चों ये टेस्ट सीरीज होगी। उतना ही समय, उतने ही नंबर, उतनी ही नेगेटिव मार्किंग, उसी तरीके से मेरे प्यारे बच्चों ये टेस्ट सीरीज होगी। डेली 9 से 10। फायदा क्या है? नेक्स्ट डे आज आपने टेस्ट सीरीज दी, ये केवल 9 से 10 ही मेरे प्यारे बच्चों टेस्ट सीरीज रहेगी। 10 बजे के बाद ऑटोमेटिकली ये टेस्ट वहां से डिलीट हो जाएगा और आप 10 बजे के बाद वो टेस्ट नहीं दे पाएंगे। ऐसा क्यों? देखिए, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, हम तो उसको पूरे दिन रख दें, लेकिन बच्चा उतनी सिंसियरिटी के साथ, उतनी मेहनत के साथ उस चीज पर जुड़ ही नहीं पाता, उतनी लगनता के साथ वो काम कर ही नहीं पाता उस काम, उस चीज पे, टेस्ट पे। और मैं ये चाहता हूं कि अगर आपकी समस्या है, अगर आपके नंबर नहीं बढ़ पा रहे हैं एग्जाम में, आप 6 महीने हो गए तैयारी करते हुए, साल भर हो गया, 2 साल भर हो गया और आप सिलेक्शन के नजदीक नहीं जा रहे हैं, तो ये मेरी जिम्मेदारी है कि आपका सिलेक्शन इस बार होगा, इस बार आपका सिलेक्शन होगा, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। बस आपको ये काम रोज करना होगा, 9 से 10 टाइम बांध दीजिए, कुछ हो, आग लगे, धुआं लगे, कुछ भी हो, आपने 9 से 10 में टेस्ट सीरीज देनी है। मेरे प्यारे बच्चों, आज का जो टेस्ट होगा वो उससे जस्ट नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे मेरे प्यारे बच्चों 2 से 3, दोपहर 2 बजे से 3 बजे के बीच में मैं उस टेस्ट को डिस्कस करूंगा, मैथ वाले सेगमेंट को। मैथ वाले सेगमेंट को मेरे प्यारे बच्चों मैं 2 से 3 डिस्कस करूंगा, रोज डिस्कस करूंगा 25 क्वेश्चन को। साथ ही साथ जो समय बचेगा उसमें रीजनिंग के, और जैसी जैसी हमारी जरूरतें होंगी बच्चों के, जैसे जैसे कमेंट्स होंगे, जैसे जैसे उनकी डिमांड होंगी कि सारे सब्जेक्ट का एक्सप्लेनेशन, तो आपके लिए यूट्यूब पे फ्री एक्सप्लेनेशन होगा। मेरे RAKESH YADAV Readers Publication जो चैनल है उसके ऊपर मैं रोज दोपहर 2 से 3 इसका आपको वीडियो डिटेल लाइव एक्सप्लेनेशन कराऊंगा और वहां मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्वेश्चन पे कैसे अप्रोच लेनी चाहिए थी, बच्चा क्या अप्रोच ले रहा था, इस अप्रोच में कहां दिक्कत है, जो मैं अप्रोच बता रहा हूं इसका फायदा क्या है। क्योंकि हमें बहुत मेथड आते हैं लेकिन हम डाटा के हिसाब से अपने मेथड को चूज नहीं कर पाते।